नमस्कार। देखिए, जब भी मौसम परिवर्तन होता है तो शरीर में वायु का प्रकोप बढ़ता है, लेकिन आज हमारा जो सब्जेक्ट है वो विशेष कर उन लोगों के लिए है जो पूरे दिन सिटिंग का कार्य करते हैं और शरीर में शाम होते होते यहाँ वायु का गोला सा बन जाता है। और जब यहाँ वायु का गोला बनता है तो रात का जो भोजन है वो होना बड़ा मुश्किल हो जाता है। फिर भी लोग कर जाते हैं, यानी अगर भूख नहीं लग रही फिर भी भोजन करते हैं और रात को हैवी करते हैं, तो उसकी वजह से शरीर के अंदर एक अजीब सा प्रेशर जो है वो बन जाता है और उससे कॉन्स्टिपेशन भी हो सकता है। देखिए, अगर भोजन पचेगा नहीं तो सड़ेगा, सड़ेगा तो आंतों के ऊपर ऊपर रहेगा, नीचे वाली आंतों में जाएगा नहीं, रस नहीं बनेगा तो वो भोजन सड़ता रहेगा और नीचे नहीं जाएगा तो वो प्रेशर कैसे बनेगा, प्रेशर नहीं बनेगा तो कब्ज हो जाएगी। इन सब चीज़ों को तोड़ने के लिए एक दो आसन है जो आ, मैं बताता हूँ। एक क्रिया हमने भुजंगासन से ली है जो कि आंतों को पूरा खींच देती है। तो पूरे दिन जो आप ऐसे बॉडी को ऐसे करके बैठे थे, पेट के अंदर जैसे दोपहर में आपने लंच किया और वो लंच जो है आपने करके और एसी में बैठे रहे, पचा वो है नहीं, तो यहाँ पर इकट्ठा हो रहा है। अब उस लंच को नीचे जाने के लिए जगह चाहिए, तो वो जगह देने का एक आसन जो है वो मैं आपको बता रहा हूँ। दूसरा, अगर नियमित रूप से आप इसको 15 से 20 दिन एक महीना करते हैं तो जो आपको एक पर्टिकुलर प्रॉब्लम है, जैसे यहाँ अजीब सा भरा रहना, पेट पेट में जैसे ऐसे लगता है जैसे अब और खाने का मन नहीं है, या शरीर भरा हुआ सा अजीब सा होता है और उसकी वजह से शरीर में पेन, दर्द होगा। देखिए, अगर भोजन अंदर सड़ेगा तो शरीर के हर हिस्से में दर्द होगा और ये दर्द जो है ना, ये निकालने का कोई दवाई नहीं है। इसके लिए आपको अंदर शुद्धि करनी पड़ेगी, सफाई करनी पड़ेगी और सफाई का सबसे बढ़िया इलाज है आसन, जिसमें आंतों को खींचा जाए, मरोड़ा जाए, इधर उधर किया जाए। यही आसन जो है, इसीलिए ये आसन बनाए गए हैं कि हमारे शरीर की शुद्धि, हमारी पाइपलाइनें, हमारी ब्लड की पाइपलाइनें सारी एकदम ठीक रहें और वो ऐसे निचोड़ कर हम उनको लचीला बना लें। केवल इतनी सी बात, इस बात को आप समझ जाएंगे तो आप मानेंगे कि शरीर के स्वास्थ्य के लिए हमें आसनों को करना बहुत ज़रूरी है। तो अब इसके लिए सबसे पहली बात, जैसे आप पाँच बजे छः बजे ऑफिस से आए और आपको लगा कि यार आज तो कुछ खाने का मन नहीं, या फिर भारीपन है शरीर में, वो भारीपन तोड़ने के लिए आपको एक बहुत बढ़िया क्रिया आज मैं बता रहा हूँ, जो हमने पिछले वही दस पंद्रह दिन का मैं एक बार एक्सपीरियंस लेता हूँ किसी आसन पे और फिर आप तक पहुँचाने का प्रयास करता हूँ। और एक चीज़ ध्यान रखना, गंभीर प्रकृति के रोगी, मैं आपको हर बार कहता हूं, हार्ट, बीपी ये अगर बढ़े हुए हैं, हार्ट की प्रॉब्लम अगर सीवियर है, अगर अदर प्रॉब्लम्स जैसे हमारे पेट का हम कोई आसन कर रहे हैं तो पेट से संबंधित कोई प्रॉब्लम हो, उसमें डॉक्टर की राय के बिना आप काम ना करें, क्योंकि हम ये आदर्श स्थितियों की बात बताते हैं। तो आप कोशिश करें कि जो चीज़ हमारे लिए उत्तम है वो ही हम करें। और आपको देखिए, अपने शरीर का सक्षमता का आपको खुद को पता है कि मैं कितना कर सकता हूँ, उतना आप कर लीजिए।
तो आज का हमारा आसन हम करते हैं। देखिए, इसमें करना क्या है, उल्टा लेटना है। बाकी देखिए, मैं आपको बहुत सारे आसन बता चुका हूँ, उसमें सूक्ष्म क्रियाएं महत्वपूर्ण जिनका आज तक हमें बहुत अच्छा लाभ मिला है, लोगों से राय बहुत अच्छी मिली है। और आप सूक्ष्म क्रियाओं को जीवन में ज़रूर अपनाइएगा। आकर आप सूक्ष्म क्रियाओं से शुरुआत कर सकते हैं और उसके बाद जो पेट के लिए विशेष करके जो मैंने आपको बात बताई है उसका मैं एक उपाय आपको बताता हूँ। करना क्या है, देखिए, उल्टा लेटना है, पेट की आंतें खींचना है तो उल्टा लेटने के लिए बढ़िया है। और दूसरा, कमर में दर्द जिनको, जैसे जो पूरे दिन सिटिंग में बैठे हैं उनकी कमर की रीढ़ की हड्डी जो है वो यहाँ से कर्व हो जाती है लंबर एरिया से, उसको भी एक सुकून मिलता है इसमें। तो ये पंद्रह मिनट का सेशन है, पंद्रह ही क्या दस, दस मानिए आप, दस मिनट का सेशन है जिसको आप नियमित रूप से कर लेंगे तो आपको बहुत अच्छा रिलीफ महसूस होगा। तो पहला तो देखिए, अगर सूक्ष्म क्रियाएं नहीं करते हैं तो वार्म अप तो ज़रूरी है। तो वार्म अप करने के लिए वही हुड्डी को जो है वो हाथों के बीच में और एक एक पाँव को हिप्स के ऊपर लगाना, ये तो सिंपल क्रिया है, सब करते भी हैं, पता भी है और इसको सीखा हुआ भी है। ये तो सिंपल क्रिया, इसको करते ही जो पेट में एक गोला सा बना है वो तो आपका हाथों हाथ ही उसी से ही निकल जाएगा। इस बस ध्यान ये रखना है कि एड़ी जो है वो हिप्स के ऊपर लगे, इस प्रकार हिप्स के ऊपर एड़ी को लगाना है। इससे कई फायदे हैं। क्या होगा, ये जो पिंडलियां टाइट हो रही हैं हमारी, पिंडलियां यहाँ पर लगेंगी तो इसमें वाइब्रेशन होगा और ये जो पीछे जो नसें हैं हमारी, मसल्स हैं और नसें हैं, दोनों को ही बहुत सुकून मिलेगा, आराम मिलेगा। इसको जब हम खींचते हैं यहाँ पर तो हमारी पेट की ये नसें खींचती है, नाभि तो ज़मीन पे टिकी रहती है और नाभि के साइड की नसें खींचेंगी तो जब वो इस तरीके से जब रबड़ की तरह उन नसों में फ्लक्चुएशन होगा तो उसमें ब्लड का सर्कुलेशन चलेगा और वो वायु को आगे पीछे सरका देगा। और ये अगर नियमित रूप से करेंगे तो इसका लाभ हमें मिलना ही है। तो एक बार देख लीजिए, ये जो है ये क्रिया आप दो मिनट से शुरुआत करें पहले दिन, जैसे एक दो मिनट, ये तो सिंपल है, कोई भी कर सकता है, ऐसा नहीं है कि कोई कर नहीं सकता। हाँ, ये थोड़ा ध्यान रखें, जैसे घुटना दर्द है और घुटने का कोई ऑपरेशन हुआ हो तो उसके लिए इतना नहीं कि बहुत ज़्यादा जोर लगाएं, वह हल्का हल्का कर लीजिए और घुटने के नीचे कोई गद्दी दे दीजिए, ये भी पहली बात। दूसरा, पेट का किसी का ऑपरेशन है, नसें खींची हुई हैं और डॉक्टर ने मना किया है तो उनको नहीं करना, क्योंकि पेट की नसें खींचेंगी इससे, उनको बस थोड़ा सा ध्यान रखना। बाकी जो गंभीर प्रकृति के रोग हैं उनको थोड़ा सा अपना ध्यान करके ही करना है, बस इतना ध्यान रखना। बाकी इस आसन को पेट के लिए, कमर दर्द के लिए और हमारी पैरों की जो नसें हैं, पैरों में जो इनको ऐंठन रहती है उनके लिए ये निर्लामासन छोटा सा आसन है, कुछ नहीं है ये, लेकिन बहुत कुछ लाभ करता है। ये फर्स्ट वार्म अप भी हो गया हमारा। अब सेकंड जो मैं आपको बता रहा था, जिसका हमने प्रयोग किया, बहुत अच्छा लगा हमें, भुजंगासन का ही एक रूप है। बस इसमें करना ये है, भुजंगासन में तो हम इस क्रिया में यहाँ पर रहते हैं। अब यहाँ इस आसन में आगे, यहाँ पर इस स्थिति में यहाँ से थोड़ा सा हमें ऊपर होना है और बॉडी को पीछे की ओर तानना है, पीछे की ओर। कोहनियों को यहाँ पर फिक्स रखेंगे, शरीर को थोड़ा पीछे तानेंगे। तो इससे क्या होगा, देखिए इससे जो फर्क आएगा वो फर्क की जगह बता रहा हूं मैं आपको। जैसे हमारी ये नाभि है, भुजंगासन में अगर यहाँ पर ऐसे जैसे भुजंगासन हमने किया तो इसका असर आता है कमर के ऊपर। अब इस असर को, इस प्रेशर को हमें यहाँ लाना है। यहाँ का ये जो हमारा आमाशय है, आमाशय के ऊपर अगर थोड़ा सा प्रेशर आता है तो भोजन जो यहाँ पर अटका हुआ है वो आगे सरक जाएगा, बड़ी आंत में चला जाएगा। तो बड़ी आंत के लिए हमें इस आसन को करना है। थोड़ा सा पेट रिलीज होगा तो वो जो भी हवा बनी हुई है, जो वायु बनी है, जो भोजन जो रुका हुआ है वो आगे सरक जाएगा। इसको स्टे करके करना, थोड़ी देर स्टे करना है। देखिए ये भुजंगासन की स्थिति आ गई। अब इससे केवल दो इंच नीचे, नीचे की ओर चले गए। ऐसे श्वास भरना और ऊपर की ओर खींचना। अब इसमें आपको एक चीज़ महसूस करनी है, देखिए आंखें कर लीजिए बंद। किसी भी चीज़ को जब तक महसूस नहीं करेंगे ना तब तक उसका इफेक्ट बहुत कम हो जाता है, और अगर महसूस करके करें तो उसका इफेक्ट बढ़ जाता है। तो हमें क्या करना है, अब महसूस ये करना है कि जो हमारे रिब्स के नीचे का जो हिस्सा है, जहाँ पर गोला बना हुआ है, जहाँ पर गैस, जहाँ पर आपको प्रेशर लग रहा है, उसको आगे की ओर तानना, आगे की ओर तानिए और कोहनियों के दबाव से आगे की ओर लीजिए और कमर को भी ज़मीन की ओर चिपकाइए। अब यहाँ पर आप नॉर्मल श्वास ले सकते हैं, छोड़ सकते हैं। ये जो तनाव है ना, इसको स्टे करना है, तनाव को रोक के रखना है और श्वास प्रक्रिया नॉर्मल रहेगी। शुरू शुरू में किसी भी आसन को या किसी भी तनाव को शरीर में देते हैं तो आधा मिनट एक मिनट से ज़्यादा नहीं करना चाहिए, क्योंकि वहाँ की जो मसल्स हैं वो स्टफ हो जाती है, वहाँ पर ब्लड का सर्कुलेशन पहुँचता है और एसिड्स जो हैं वो वहाँ पर डिपॉजिट हो जाते हैं, उसका दर्द अगले दिन महसूस होता है। तो इसलिए अत्यधिक मात्रा में फर्स्ट डे नहीं करें, लेकिन करते ही आपको एक अच्छा सा ऐसे लगेगा जैसे कोई पाइप रुका हुआ था और वो आगे हवा को, भोजन को आगे सरका रहा है। इस प्रकार ये सीधा आमाशय के ऊपर प्रेशर है। मतलब ऐसे भुजंगासन करते हैं तो हमारा गर्दन से लेकर आगे के फ्रंट भाग में और नाभि से नीचे तक का प्रेशर आता है। हम आज केवल आमाशय के क्षेत्र में जहां पर गोला बनता है वहां पर प्रेशर कर रहे हैं, तो कोहनी का इसमें बहुत बड़ा रोल होगा। कोहनी के प्रेशर से बॉडी को ऊपर की ओर खींचना, नीचे जो पेट जमीन पर चिपका हुआ उसको और चिपकाना, बस इसको करते ही आमाशय का जो क्षेत्र है वो अपने आप खींच जाएगा। श्वास प्रक्रिया नॉर्मल रहेगी, बहुत ज़्यादा जोर लगाकर श्वास नहीं लेना, सिंपल सिंपल तरीके से श्वास लेना।
आधा मिनट जैसे कर लिया तो फिर इसके बाद में एक बार निर्लामासन फिर कर लीजिए। इससे क्या हुआ कि जो आपने बड़ी आंत के अंदर भोजन भेजा है उसको चलने के लिए एक समय मिल गया, एक टाइमिंग मिल गई। और ये निर्लामासन जो हम कर रहे हैं, ये जो हिप्स पर पाँव को लगा रहे हैं, ये उसको और आगे प्रसारित करेगा। आपको लगेगा कि आप जो 15 मिनट पहले जो आपके पेट की स्थिति थी वो लगभग आधे से ज़्यादा खाली हो गई है। आपको बहुत अच्छा फील होगा। हमारे बहुत सारे योग साधक, जो हमारी 8 लाख योग साधकों की फैमिली बनी है, ये एक परिवार बना है हमारा, और एक दूसरे के सहयोग से हम लोग आगे बढ़ रहे हैं। और इसी वजह से मुझे बड़ा गर्व होता है कि आप सभी योग साधक बहुत सिंसियर तरीके से हमारे इन आसनों को जो है वो जीवन में अपनाते हैं और आप स्वस्थ बने रहें, यही हमारी अपेक्षा रहती है। अब एक बार और पैरों को तो फिक्स रहेगा, हाथों को आगे रखा, कोहनियों को यहाँ रखा और इससे एक इंच थोड़ा सा पीछे गए और ऊपर की ओर खींचा। ऐसे खींचते ही आपको रिब्स के नीचे का जो पूरा हिस्सा है वो पूरा खींचेगा। श्वास प्रक्रिया नॉर्मल रहेगी। गर्दन ऊपर की ओर खींचे, कंधे को ऊपर की ओर खींचे। जिनको एसिड बनता हो, एसिड क्यों बनता है? क्योंकि अत्यधिक बार यानी कई बार हम थोड़ा-थोड़ा खाते हैं तो एसिड का रिफ्लेक्शन तो उतना ही होता है जितना पूरे भोजन पे होता है। वो रिफ्लेक्शन होकर अंदर पूरा एकदम से इकट्ठा हो जाता है और वो आगे नहीं जा पाता, और वो बार-बार होता है तो उससे एसिड रिफ्लेक्शन की वजह से हमें एसिड और ज़्यादा बन जाता है, उसको भी आगे हम प्रसारित कर देंगे, हमारी आंतें खाली हो जाएंगी। श्वास प्रक्रिया नॉर्मल रहेगी। और ये भी देखा है कि 20-30% मामलों में जिनको कब्ज रहती है उनका भी कब्ज भी इससे टूटने का पूरा चांस रहेगा 20-30% मामलों में। और कब्ज के बहुत सारे कारण होते हैं, लेकिन ये भी एक कारण होता है कि ये आंतें खींचे और कब्ज जो है वो टूट जाए। तो ये हमने जो है एक क्रिया की, और इसके बाद इसका काउंटर पोज करना जरूरी है, क्योंकि आपने इतनी देर ऐसा कर लिया तो आपके कमर में प्रेशर आएगा और थोड़ा दर्द सा महसूस होगा। तो इसको तोड़ना है, इसको ठीक करना है। तो यहीं से हाथ को ऐसे रखा और पाँव को आगे लाते हुए ये वज्रासन, और वज्रासन में भी आपको शशकासन, दोनों पैरों को खोल लीजिए। ये आसन बहुत बढ़िया है, इस आसन को तो आप हमेशा अपने जीवन में अपना के रखें। ऐसे दोनों, दोनों पैर के घुटनों को आगे से खोलना है, ठीक है। और श्वास भरते हुए हाथ ऊपर और श्वास छोड़ते हुए हाथ को आगे लेते हुए आगे की ओर जितना तान सकते हैं। ये भी आप जब ऑफिस से आएंगे, आने के बाद में आपको जो एक खिंचाव बॉडी में है उस खिंचाव को रिलैक्स करने के लिए भी बहुत बढ़िया है। ऐसे श्वास छोड़ते हुए आगे की ओर जाना है। फिर आगे जब पूरी आपकी पूर्ण स्थिति हो जाए तो एक श्वास लेते रहे, छोड़ते रहे, हल्का हल्का।
मस्तक ज़मीन पे टिकेगा। नाभि को ज़मीन की ओर खींचने की कोशिश करें। जो आपने अभी आमाशय को खींचा था उसको एक मसाज मिल जाएगी इससे। ब्लड का सर्कुलेशन भी आमाशय के ऊपर आ जाएगा। आपके कमर, हिप्स, थाइज सब पे प्रेशर आता है और ये प्रेशर एक सुकून देने वाला प्रेशर होता है और ब्लड का सर्कुलेशन मस्तक की ओर, दिमाग की ओर जाता है। जो पूरे दिन की थकान आपके माइंड में आई है वो थकान एकदम से निकल जाएगी। ये शाम को किया जा सकता है। शाम को करने वाला जो है ये तीन क्रियाएं मैंने बताई हैं। शाम को जब आप ऑफिस से आएँ और भोजन करने से डेढ़ दो घंटे पहले आराम से जैसे ही ऑफिस से आए थोड़ा सा अच्छे लूज़ कपड़े पहने और पंद्रह मिनट का ये सेशन कर लिया तो एक थकान पूरी निकल गई और हमारे पेट में जो हवा वायु बनी हुई थी वो भी प्रसारित होगी, जिससे आप एकदम तरोताज़ा होकर घर के अंदर जो है बच्चों के साथ, परिवार के साथ रहेंगे। आपको बहुत अच्छा फील होगा। और जो शाम को भोजन करना है उसके लिए भूख भी आपको दो तीन घंटे में अच्छी लग जाएगी और हमारी आंतें जो हैं वो सही हो जाएंगी। अगले दिन के लिए जो है हम फ्रेश अपने आप को महसूस करेंगे। ये तीन आसन, ये शशकासन हमने किया है। तीन आसन के बारे में आज हमारी चर्चा हुई है। जो मुख्य रूप से भुजंगासन का जो एक रूप है वो आपको बताया, वो जो है वो आप इसके साथ जोड़ लीजिए और ये तीन आसन आप अपना लीजिएगा। बहुत बढ़िया कॉम्बो है जो कि हमारे इस क्षेत्र में, ये जगह मैं आपको बता देता हूँ, यहाँ पर जो गोला बनता है, यहाँ पर जो खिंचाव आता है, उस खिंचाव को यहाँ गैस बनी रहती है, उस गैस को ठीक करने के लिए हम ये छोटी सी क्रिया करेंगे। जैसा कि आपको मैं सूचित कर चुका हूँ, TrinetraYogaDham के नाम से हम अब एक संस्थान जो है वो शुरू कर रहे हैं। इसके नाम की जो है घोषणा आपके सामने हो चुकी है अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस के दिन। और Dr.Manoj Yogacharya के नाम से जो हमारी वेबसाइट है उस पर जाकर आप अगर कोई भी व्यक्ति आप, आप चाहते हैं और थोड़े सक्षम हैं, देखिए सक्षम मैं इसलिए कह रहा हूँ कि हमने कभी आ, किसी को वैसे सहायता के लिए नहीं कहा। हाँ, जो चाहता है कि वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के ज़रिए हमारी बातचीत हो, व्यक्तिगत रूप से एक व्यक्ति की अगर बात हो और वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के ज़रिए आना चाहते हैं तो वो एक यज्ञ में आहुति दे सकते हैं। उसमें एक हमने छोटा सा शुल्क रखा है। आ, सोचा नहीं था कि कुछ ऐसा करेंगे, लेकिन आप लोगों का प्यार प्रेम मिला। आठ लाख की हमारी ये परिवार बना है। ये परिवार के हो सके तो भगवान चाहे तो आप एक एक व्यक्ति से हमारी मुलाकात हो जाए, आप यहाँ आ जाएं या वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के ज़रिए या अदर कोई भी संसाधन से हमारी मुलाकात हो, बात हो तो बड़ा अच्छा लगेगा। और आप सभी को स्वास्थ्य योग के माध्यम से, देखिए हर विधा अपना अपना महत्व रखती है। योग, एक्यूप्रेशर, ये दो चीज़ों में थोड़ा बहुत मैं जानता हूँ तो थोड़ा बहुत मैं आपको सहायता इसमें कर सकता हूँ। बाकी अदर जो विधाएं हैं उसके लिए भी हम प्रयास करेंगे कि जितने भी चिकित्सक हैं, बहुत अच्छे चिकित्सक हों, ऐसे चिकित्सकों से हम राय मशवरा करके एक प्राकृतिक चिकित्सा, पंचकर्म, ये जो हमारी विधाएं हैं, इन विधाओं को जीवित करने का, पुनर्जीवित करने का हम प्रयास करेंगे, जिसमें आप सभी का स्नेह प्रेम हमें मिले और आगे का हमारा जीवन सफल हो, ऐसा प्रयास करते हुए अब मैं लेता हूँ इजाज़त मेरे साथी दिव्यांशु शर्मा के साथ। मैं Dr.Manoj Yogacharya Trinetra TV के लिए नमस्कार।